नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके साथ ना बहुत कुछ शेयर कर रही हूँ। आज सबसे पहले शेयर कर रही हूँ अपना हेयर पैक। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच ले रही हूँ आंवला पाउडर और एक चम्मच मेथी पाउडर यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ। मेरे हेयर ना बहुत ज़्यादा वेवी हो गए हैं, उनमें कर्ल आ गए हैं, तो उनके लिए मुझे ये चीज़ यूज़ करनी पड़ती है। तो गर्म पानी से रात के टाइम इसे भिगो कर रख दीजिए और जब मॉर्निंग में आप इसको यूज़ करेंगे, देखेंगे तो ये थिक हो जाता है। तो इसको आप दोबारा और पानी डालकर लगाने लायक कर लीजिए, थोड़ा पतला कर लीजिए। तो देखिए कितना गाढ़ा ये हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लूंगी और इसको आ, अपने बालों में अप्लाई कर लेंगे। इसको आप कम से कम दो से तीन घंटे के लिए अपने बालों में रहने दीजिए और उसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए। मैं मॉर्निंग में ही ज़्यादातर इसे लगाती हूँ। बाद बालों में कितनी अच्छी शाइन आई है, है ना, और मेरे वेव्स जो हैं वो भी कम हो रहे हैं। अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फोम वाले कुशन कवर। ये मेरे पास ना दो फैब्रिक मेरे कुर्ते में से बचे हुए थे, तो इनका ही मैं बना रही हूँ और बहुत ही ट्रेंडी ये जो मैं बना रही हूँ ना कुशन कवर है, फोम के हैं। एक दो तो मैं फोम के बना रही हूँ और दो विदाउट फोम बना रही हूँ, लेकिन वो भी ट्रेंड्स वाले हैं। तो आप देखिएगा कि कितने आसान तरीके से आप महंगे कुशन कवर बना सकते हैं। देखिए ये वाली फॉर्म मैं यूज कर रही हूँ, जो बनाते हैं उनके पास मिलती है ना, वो नहीं है, ये आपको मिल जाएगी आसानी से किसी भी सिलाई की शॉप पे जहाँ पे सिलाई का सामान मिलता है। यहाँ पर मैं दो पीस काट रही हूँ अपने इस फैब्रिक में से, सिक्सटीन बाय सिक्सटीन का, और यहाँ पर एक इंच का मैंने मार्जिन भी रखा है। तो ये दो पीस मैंने इस फैब्रिक के काटे हैं और दो मैं पीछे के भी काट लूंगी। मैं आपको ज्यादा डिटेल में कुशन की कटिंग इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि मैंने बहुत बार आपको अपनी कुशन कवर की वीडियो में ना आपको बता रखा है। तो यहाँ सिक्सटीन बाय सिक्सटीन का मैंने कुशन दो वो काट लिए हैं कवर, दो मैं इस फैब्रिक में से काट लूँ। तो इस तरीके से दोस्तों हम ना बचे हुए कपड़े से बहुत आसान तरीके से हम अपने घर में ही महंगी चीजें बना सकते हैं और बहुत ही सुंदर भी लगती हैं। मैंने साथ ही ना इनका पीछे जो लगेगा अस्तर, क्योंकि इसमें मैं पेस्टिंग चिपकाऊंगी, वो भी मैं काट लूंगी, और जो जिप भी लगाऊंगी तो उसके लिए भी मुझे पीछे बैक का फैब्रिक जो चाहिए वो भी मैंने यहाँ पर कट कर लिया है।
आपको और कुछ ज़्यादा इसमें ताम झाम नहीं करना। ये मेरा फोम है जो मैं इसमें लगाऊंगी, तो इसके लिए भी मैं सेम रख के इसको और इसी के साइज के फोम कट कर लूंगी। दो पीस मैंने फोम के कट कर लिए हैं। साथ ही जो मैं दूसरे वाले वाइट कलर का जो कुशन बना रही हूँ ना, कुशन कवर, उसके लिए मैं ये पेस्टिंग यूज कर रही हूँ। ये भी आपको सिलाई वाली दुकान पर आसानी से मिल जाएगी। ये एक तरफ से तो आयरन से चिपक जाती है और दूसरी तरफ से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो मैंने उसी को भी ना अपने 16 बाय 16 साइज का काट लिया है और अब मैं इसको करूंगी पेस्ट। जो अस्तर मैंने काटा था सबसे पहले मैंने वो बिछाया है और इसके बाद मैं यहाँ पर अपनी पेस्टिंग लगा दूंगी। देखिए ये जो चिपकने वाली साइड है ना, वो हम नीचे कर देंगे, अपने अस्तर की साइड इसका फेस कर देंगे और ऊपर से हम इसको रख के अच्छे से प्रेस से, हीट हमारी गर्म होनी चाहिए, प्रेस बहुत ज़्यादा हीट होनी चाहिए, तो उससे क्यों आसानी से ये चिपक जाएगा और धीरे धीरे आप इसको इसमें पेस्ट कर दीजिए। अब सारा ये आप इसमें जब चिपका देंगे, मैंने दोनों चिपका दिए हैं, तो हमारा काम करना ना बहुत इजी हो जाएगा। तो इस तरीके से ये मैंने चिपका लिए हैं। तो चलिए अब हम ना इनकी सिलाई करते हैं। तो मैंने क्या किया ना, अपना जो कपड़ा मुझे इसमें लगाना है वाइट वाला वो लिया है और अपनी जो पेस्टिंग है वो इस पे चिपका देंगे, रख देंगे, मतलब इस तरीके से। पहले इसको हम अपने कपड़े में फिक्स कर लेंगे, चारों तरफ से सिल लेंगे, है ना। फिर इसके बाद मैं इसमें एक पैटर्न भी ड्रॉ करूंगी जो मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगी। पहले तो मैं अपने कपड़े को ही इस पेस्टिंग में फिक्स कर रही हूँ, जैसे पूरा मंड देते हैं ना, इस तरीके से चारों तरफ अच्छे से सिलाई लगानी है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा मेरा बच जाएगा उसको मैं निकाल दूंगी। जैसे थोड़ा फालतू बचा हुआ है उसे हम काट के अलग कर देंगे और हमारा पूरा एक पीस बन गया है। अब हम जो भी मुझे इसमें पैटर्न बनाना है वो मैं बनाऊंगी। मैं यहाँ पर एक एक इंच का मार्जिन लेके ना निशान लगा रही हूँ और ये निशान मैंने अपने इस पीस पे ना चारों तरफ लगाया है, जो मैंने तैयार किया है इसमें चारों तरफ लगाया है। अब हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। मैंने दोनों तरफ से लाइन ड्रॉ कर दी है, स्क्वायर मेरे बन गए हैं। तो इसी तरीके आप जो भी चाहे वो पैटर्न बना सकते हैं, इनका मार्जिन चाहे बढ़ा सकते हैं, डेढ़ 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 इंच पे ले सकते हैं या दो पे ले सकते हैं, जैसे आपका मन करे। तो मैंने यहाँ पे एक एक इंच का मार्जिन लिया और फिर जो मैंने लाइन बनाई है ना, उन सभी लाइंस पर मैं एक सिलाई मशीन की लगा दूंगी। मैंने क्या किया था कि मैंने जो वाइट फैब्रिक है ना, मेरा जो मेन फैब्रिक है उस पर मैंने चेंज कर दिया। उस पर मैंने वाइट कलर नहीं रखा, थोड़ा सा पीची सी रखा है और ऊपर से वाइट है। ये देखिए मैंने एक लाइन तो ड्रॉ कर दी है और दूसरा मैं बना दूंगी।
इसके बाद हम लगाएँगे इसमें जिप। तो जिप ये भी मार्केट में आसानी से मिल जाती है और इस तरीके से इसके जिपर भी मिलते हैं। तो आप आसानी से इसको इसमें डाल सकते हैं। देखिए ऐसे मैंने इसमें डाला, बस थोड़ा सा इसको प्रेस करके थोड़ा सा आपको अंदर करना है इसे और फिर थोड़ा सा ज़ोर लगा के देखिए इस तरीके से आप इसे खींच दीजिए और आपकी जिप हो गई है तैयार। अब हम अपनी जिप को अपने कुशन के अकॉर्डिंग काट लेंगे। मैंने कई सारी जो जिप थी ना वो डाल के उसमें छोड़ दी, क्योंकि जब ज़रूरत पड़ेगी तो एकदम से हम उसको यूज़ में ले लेंगे, बार बार डालने का झंझट ना होगा। चाहे तो आप वहाँ भी जिस शॉपर से इसे लेना उस पर भी डलवा सकते हैं। कुशन के नाप से मैंने अपनी जिप काट ली है और यहाँ पर जिप को उल्टा करके फैब्रिक को सीधा करके हम अपनी जिप पर एक सिलाई लगा देंगे। बहुत ही आसान तरीके से आप अपनी जिप वाला कुशन बना सकते हैं, बहुत ही आसान है। और यहाँ पर मैंने पूरी इसमें जिप जोड़ दी है एक साइड से। पूरी जिप, पूरी सिलाई हम पक्की यहाँ पर अच्छे से फिक्स कर देंगे अपनी जिप को अपने फैब्रिक में। और दूसरी साइड जो जिप की है उस पर जो हम इसका कपड़े का बैक पार्ट है ना उसको इस पे अटैच कर देंगे। सेम प्रोसेस हमें अपनाना है और इसको हम इसमें इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे, फिक्स कर देंगे। बहुत ही सुंदर आपके कुशन कवर बनने वाले हैं दोस्तों। अगर आप इस तरीके से बना रहे हो ना, बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनेंगे, बहुत अच्छे लगते हैं। अब देखिए मैंने दोनों तरफ इसमें जिप जोड़ दी है और इस तरीके से हम अपना फैब्रिक थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे। जिप को करेंगे अंदर की तरफ फोल्ड और थोड़ा सा फैब्रिक और इस तरीके से करके एक सिलाई हम इसके ऊपर लगा देंगे, जिससे हमारी जिप जो होगी इनविजिबल हो जाएगी, दिखेगी नहीं और हमारा कुशन रखा हुआ भी अच्छा लगेगा। चाह सकते हैं लेकिन जिप दिखेगी तो थोड़ा सा फिनिशिंग वाला नहीं लगता है, थोड़ा सा ऐसे नहीं लगता है कि हाँ आपने मार्केट से परचेज किया है। यही काम हम दोनों तरफ कर देंगे, दोनों तरफ हम अपने फैब्रिक में सिलाई लगा देंगे। और हमारा जो चेन अब इसमें लग गई है। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। देखिए जिप लग गई है, अब हम इसको उल्टा कर लेंगे और उल्टा करके हम इसको तीनों तरफ से, एक तरफ तो हमने जिप लगा दी है और तीनों तरफ से अब हम इसमें सिलाई लगा देंगे, इसको बंद कर देंगे और हमारा कुशन कवर हो गया है तैयार। इसको उल्टा सीधा कर लिया है मैंने और उसके किनारे जो है ना कोने, उनको थोड़ा अच्छे से आप किसी पेन की हेल्प से या पेंसिल की हेल्प से, नुकीली चीज से आप इसको सीधा कर सकते हैं। कोनों को अच्छे से सेट कर लीजिए, निकाल लीजिए। और ये देखिए हमारा कुशन कवर हो गया है रेडी, बिल्कुल ऐसा जैसा कि मार्केट में मिलता है। अब हम बनाते हैं दूसरा। इसके लिए दोस्तों मेरा जो ना मैचिंग का फैब्रिक था वो कम पड़ गया था क्योंकि मैंने बचे हुए से ही बनाया था तो दूसरा मेरे पास था, अंदर रहेगा दिखेगा नहीं, तो मैंने दूसरा फैब्रिक ले लिया है। उसके ऊपर उसके ऊपर मेन फैब्रिक रखा और उसको इसी तरीके से चारों तरफ से सिल दिया। इस पे मैंने पैटर्न ड्रॉ नहीं किया है, इस पर जो भी पैटर्न बना हुआ है ना, साइडों में ये लहरिया टाइप में बना हुआ है, इसी को मैंने फॉलो किया है बस। मैंने इसमें अलग से अपना कोई पैटर्न नहीं बनाया है। आप चाहें तो बना भी सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं बनाया है। मैंने इसको सिंपल सिंपल उन्हीं लाइंस के ऊपर सिलाई लगा दी है और मेरा एक दो डिफरेंट स्टाइल के मेरे कुशन कवर बन के तैयार हो गए हैं। थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत चीज़ आप बना लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। सिलाई लगा दी है मैंने। तो अब दोनों में जो दो कुशन कवर मैंने तैयार किए थे ना, उनमें हमें लगानी है। एक साइड मैंने लगा दिया, मैं दूसरी साइड पर भी लगा रही हूँ। जो भी पैटर्न आपके कपड़े में है, अगर आप उसे फॉलो करेंगे तो बहुत अच्छा लुक आता है। ये देखिए पीछे से भी कितना सुंदर लग रहा है। तो इसी तरीके से मैंने अपने दोनों को कुशन्स को तैयार कर लिया है। जिप इसमें मैं ऐसे लगा रही हूँ जैसे कि बीच वाला पार्ट होता है ना, बीच में जिप लगा रही हूँ, ऊपर नहीं लगा रही हूँ। व्हाइट वाले में मैंने ऊपर जिप लगाई थी और इसमें मैं सेंटर में जिप लगा रही हूँ। तो इसमें मैंने दो पार्ट में फैब्रिक लिया है, बैक का जो है, और उसमें दोनों में मैंने जिप अटैच कर दी है। अब उसको हम इस पर उल्टा रख के अपने मेन फैब्रिक पर और इसको चारों तरफ से बंद कर देंगे और बनकर हो जाएगा तैयार। आसान तरीका, और इसी आसान तरीके से हम अपने घर में ही एक्सपेंसिव चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन ये देखिए मैंने यहाँ पर ना जैसे इसको सीधा किया तो यहाँ पर ये हमारा जो फोम है वो इस तरीके से हो रहा है ना, अच्छी सी शेप नहीं आ रही। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको दबाकर इसके ऊपर से एक एक सिलाई और लगा देंगे। थोड़ा सा ऐसे दबाएंगे और आधा इंच के करीब मार्जिन छोड़ेंगे और चारों तरफ से हम इसमें एक एक सिलाई और लगा देंगे, जिससे कि ये बहुत अच्छा लगेगा, सुंदर लगेगा और लगेगा कि हाँ भाई बढ़िया चीज़ आपने बना के तैयार कर ली है। और जो लेते हैं ना उससे अच्छे से नहीं बन पाता है। ये देखिए हमारे कितनी खूबसूरत चीज़ बन के तैयार हो गई है। लग रहा है ना बिल्कुल ऐसा जैसा कि मार्केट से आपने परचेज किया है। और देखिए लगाने पर भी घर में अगर बेड पर आप डेकोरेट करते हैं, चाहे सोफे पे कीजिए, बहुत ही सुंदर लुक ये देंगे। आपको कैसे लग रहे हैं दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो ना तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से मेरे चारों कुशन मैंने आपको रख के दिखाए हैं। आपको कौन सा वाला ज़्यादा अच्छा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इस तरीके से मेरा ये वीडियो मैंने आपके लिए तैयार किया, मेहनत की। मेरी वीडियो को, मेरी मेहनत को अप्रिशिएट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर। चलिए नज़दीक से भी मैं आपको एकदम पास से अपने कुशन कवर दिखा देती हूँ। ये देखकर लग रहा है और कपड़ा भी बहुत अच्छा था इनका, कुर्ते में से बचा हुआ था, तो बहुत ही प्यारे ये बनकर तैयार हो गए हैं।
तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। कुशन कवर बनाने का ये तरीका, ये डिजाइन आपको पसंद आए हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।